जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय संरक्षक पप्पू यादव सिवान आने के क्रम में प्रतापपुर पहुँचे हैं और शहाबुद्दीन साहब के पिताजी से मिलकर हाल चल लिया। कई जगह पे गए, वहाँ भी लोगों से मिले। पप्पू यादव जी, हम आपसे जानना चाहेंगे, जो देश के आज हालात चल रहे हैं, जो राजनीति चल रही है, क्या कहेंगे आप?
भैया एक बात बताइए, ये देश के हालात को इस हालात में पहुँचाने वाले लोग कौन हैं?
जी। जी जी।
ये जो वोट, सियासत, सत्ता, राजनीति, ये इन चीज़ों को हटा दीजिए, देश के हालात सब ठीक हो जाएँगे,
जी।
सब अमन हो जाएगा, नफरत खत्म हो जाएगी। ये जब तक अब अब मराठी और बिहारी का झगड़ा कौन कराता है? हिंदू मुसलमान, कोई हिंदू और मुसलमान, कोई बैकवर्ड या फॉरवर्ड, कोई दलित, कोई नॉन दलित, कोई आज कोई लड़ना चाहता है इस हिंदुस्तान में, इस मुल्क में, इस दुनिया में? लोग रोटी से परेशान हैं, रोजगार के चलते परेशान हैं, लोग अपने हालात से परेशान हैं। कौन लड़ना चाहता है भाई? ये पॉलिटिशियन 2018 में ही इनको लड़ाई क्यों सोचती है? इससे पहले इतनी रमनमी हुई आज़ादी के बाद आज तक कभी आप 10-10 दिन तक रम आप नहीं, आप हम भगवान को पूजने वाले हम लोग लोग हैं, कब खूब माने, खूब पूजे।
जी जी जी। जी जी।
हमने भगवान ने हमको बनाया और हम सभी इंसान मिलके भगवान को बनाने में लगे हुए हैं। इंसान भगवान को बनाएगा, अल्लाह को बनाएगा? अल्लाह ने, ईश्वर ने, गुरु ने हमें बनाया। अब हम भगवान को बनाने में इंसानियत को और मिटाने की तैयारी कर चुके हैं, मानवता को खत्म करने।
पप्पू जी, एक सवाल और है, जैसे ही राज्यसभा के चुनाव इधर समाप्त हुए हैं, नाम आ रहा था शहाबुद्दीन जी की पत्नी का, हिना साहब का, लेकिन कहीं से भी इन्हें नहीं बनाया गया।
ये आप, ये आप लोग देखिए ना, कोई चर्चा,
जो चर्चा थी नामों की, आखिर क्या कारण है कि ऐसा नहीं बनाया गया? पिछले चुनाव में भी नहीं बनाया गया, इस बार भी नहीं बनाया, आपको आप क्या, क्या लगता है?
कोई चर्चा नहीं। ये लोग, ये जो पॉलिटिशियन है, ये मुफाज करते हैं, ये इस्तेमाल करते हैं समाज के मजहब के नाम पर, उसकी सेकुलर, ये कोई सेकुलर इस हिंदुस्तान में नहीं है, कोई सही नहीं है।
जी।
ये सब अपने अपने सत्ता, अपनी सियासतदार, अपने परिवार, अपने रसूख, इसके लिए कौम का, धर्म का, मजहब का, जात का, इन भाषा का, क्षेत्र का, इस सब का इस्तेमाल करता है।
जी।
और कितने, मैं आपसे, मैंने कही तभी भी कहा कि मुझको आप एक बात बताओ, जिस दिन शहाबुद्दीन साहब पर केस हुए थे उस वक्त लालू यादव की सरकार थी।
जी जी।
ला, जितने केसेस हुए वो लालू यादव के सरकार में हुए, नीतीश कुमार के सरकार में केस नहीं हुए।
जी जी।
नीतीश कुमार कई बार अब शहाबुद्दीन जी अपने परिवार और अपने निजी जीवन से बहुत ऊपर उठ चुके हैं। मैंने कई बार कहा कि वो विचारों से समझौता नहीं करते हैं, वो समाज के इनायत से समझौता नहीं करते हैं, वो समाज के का जो प्लम्बर है, जो सर्वधर्म संभव है, वो उस मिजाज के लोग हैं।
जी जी।
उनके लिए वो अब आदि वो समझौता करना चाहते, कब के कब शहाबुद्दीन साहब जिसके बदौलत कई बार किसी की सत्ता बनी और उन जिसकी इतनी ताकत थी कभी किसी सत्ता को बना सकता था, बिगाड़ सकता था, और वो कंप्लीट एक व्यक्ति के लिए अपने जीवन को दान दे दिया, पागल हो गए।
जी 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 जी।
आप जब आपकी सरकार थी तब भी आप उसके साथ न्याय नहीं कर सके। आप न्यायालय के पास जाते हैं, बड़ी बड़ी चीजें होती हैं, बड़े बड़े घटने। आज लोया वाला को देख लीजिए आप, आप क्या नहीं होता है इस हिंदुस्तान में जिसकी सियासत लोग कहते हैं, जो इन्वेस्टिगेशन अफसर है, जिसकी सत्ता होती है वो उस तरीके से चलता है।
जी जी।
सीबीआई को तोता कहता है, इन्वेस्टिगेशन अफसर को तोता कहता है। आप जिसके बदौलत जिस छोड़ दीजिए, यदि मैं शहाबुद्दीन साहब की बात मानूं, छोड़ दीजिए, आप बगैर मुसलमानों के, बगैर कमजोरों के, बगैर दलितों के आपकी वजूद क्या थी? बगैर वंचितों की आपकी वजूद क्या थी?
जी जी।
और आपको जिसने वजूद वाला बनाया, आपने उसका वजूद, उस कौम, उस धर्म, उस कमजोर वंचितों का, दलितों का वजूद कहाँ खराब कर रख दिया? उसकी इकोनॉमी, उसका रोजगार, उसका एजुकेशन, उसका हेल्थ, उसके मुस्कुराने के तरीके, आप कहाँ? कोई भी सियासतदार, आज मैं, हम, मुझे मुझे कभी कभी ऐसा लगता है, अभी जितने जगह दंगा हुए सब मैं वहां गया। भागलपुर में बम चल रहे थे, मैं वहां उस दिन था।
जी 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 जी।
फिर मैं अभी, भाई क्यों कुछ हुआ नहीं? सिर्फ जात का हिंदू सम्राट बनने के लिए, जात का सम्राट बनने के लिए आप इंसानियत को खत्म कर दोगे, मानवता को तार तार कर दोगे। आज वो नहीं है। आप अपने बेटे के लिए सत्ता से अलग हो गए, आप विड्रॉ कर लिए।
जी जी।
आप उस दिन शहाबुद्दीन साहब के लिए विड्रॉ कर लेते, आपके बेटे का तो कोई योगदान आपके सत्ता और सियासत में नहीं था। इस व्यक्ति का तो इतना योगदान था, इतनी कुर्बानियां थी। आप सात बार जन्म लोगे तब भी उसकी योगदान की, उसकी कुर्बानियों को आप इंतहा नहीं दे पाओगे।
पप्पू जी एक सवाल और है कि आप लोग जिस उस समय जो आप, आपका कहना है कि लालू जी उस समय थे, उनके ही रीजन में केस हुआ, आप लोग भी शायद राजद में थे उस समय, तो फिर आप लोगों ने उसका विरोध क्यों नहीं किया?
आप, आपको पता है कि मैं राजद में नहीं था, मैं राजद में नहीं था, हम इंडिपेंडेंट, हम दोनों एमएलए बने थे और हम राजद में नहीं, मैं कभी लालू यादव के साथ तो चार बार इंडिपेंडेंट एमपी रहे, एक बार लालू यादव जी के साथ थे उसके पहले और लास्ट बार।
जी वही तो उस समय। अच्छा जी जी। बाद में तो आप लालू जी के साथ थे आप। जी। जी जी जी। जी।
तो आपको पता होना चाहिए कि मेरे और शहाबुद्दीन जी का जो रिश्ता है वो नब्बे के पहले और कंप्लीट व्यक्तिगत और पारिवारिक रिश्ता रहा है और हर समय जब भी कोई घटना घटी है, हम तो कश्मीर से कन्याकुमारी जब कोई घटना घटी है तो सबसे पहले पप्पू यादव इस दुनिया में पहुँचा है और हर आदमी की मदद पप्पू यादव ने रात के चार बजे तक जाके की है।
जी।
ये तो हमारे रिश्ते हैं, ये तो हमेशा।
2019 में हिना मैडम अगर चुनाव यहाँ से लड़ती है तो आपका भरपूर समर्थन होगा।
देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं, पहले तो आप ये समझिए ना कि आप लगातार इस्तेमाल किए और आप उसके बाद भी आप वालिद साहब को देखने नहीं आए।
जी। जी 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 जी।
आप आ जाते परिवार, आपका बेटा बेटा, आपके बाप को दुख है तो दुख, और ओसामा के पिता यदि और पूरा परिवार आंसू से गम से निकल नहीं पाता, इस वालिद साहब को देखने के बाद मुझे लगता है कि इसको माफ़ नहीं करेगा कोई।
जी जी जी।
हिना साहब से मिलने के बाद मुझे लगता है कि ये कभी माफ़ी के जोग नहीं है, कभी नहीं, नेवर। आप करोड़ों करोड़ रुपया लेकर के आप उस माफियाओं को राज्यसभा बना दिए, क्या क्वालिटी थी उसमें जनाब, जिसके बिस्तर के नीचे चार करोड़ रुपया पकड़ाता है उसको आप बना देते हो। आपका अभी भी राजा रानी के बेटे को अभी भी पैसे लेने से फुर्सत नहीं हुआ, किसको बना दिए आप? और आज मुझको एक बात बताओ ना, छोड़ो राज्यसभा,
जी।
यहाँ आ तो जाते हैं, आप गठबंधन तोड़ तो लेते हैं।
जी जी।
जब केस हुआ, क्या वो बच्चा क्राइम किया था क्या? ओसामा ने क्राइम किया था कि जिस पर 302 का मुकदमा आपने लगा दिया?
जी जी।
और जब आपकी सरकार थी तो आपने विड्रॉ तक नहीं लिया और आपने केस को सुपरविजन तक नहीं किया। और उसके बाद आज उनके ससुर साहब, हिना साहब के वालिद साहब इंतकाल किए, आपको अपना पिता, अब शादी मतलब एक परिवार दुख से पूरा पीड़ित है, कोई सलमान में फंसा हुआ है तो कोई शादी में फंसा हुआ है, अब पूरा देश पूरा मुल्क नफरत में फंसा हुआ है।
जी जी। तो आपको क्या लग रहा है सिर्फ इनको यूज किया जा रहा है?
भैया यूज किया जा रहा है मतलब सैंतीस साल से जिसके बदौलत राम राज किया, जिसके बदौलत भोगा, जिसके बदौलत राजा रानी का बेटा आठ हजार करोड़ रुपए का मालिक हो गया, अब इससे ज्यादा यूज आप क्या बात करते हो यार?
जी।
किसी एक आदमी, एक एक किसी एक सिंगल मुसलमान या सिंगल दलित या सिंगल किसी आ, समाज के कमजोरों का नाम बता दो ना, जिससे सैंतीस साल बत्तीस साल में इनकी इन्होंने किसी की मुखालफत की हो या किसी का सम्मान मिला हो।
जी जी।
बस इस्तेमाल होते गए, जब मन आया सेकुलरिज्म के नाम पर डर दिखा के आज भी डर, आज भी फायदा किसको है? इस हिंदू मुसलमान या जात पात के झगड़े में फायदा किसको होता है?
जी जी जी।
नेता को। एक आदमी भी मस्त इधर सोचता है कि ये मेरा वोट पक्का हो रहा है, इधर लगता है मेरा वोट पक्का हो रहा है, चलो पूरा एंजॉय करो, हमारा घर सुरक्षित है, हम तो बचेंगे, मरने दो, और उसके लाश पर हमारी तासीर तैयार होगी और दुकान हमारी चलती रहेगी।
जी जी। ममता बनर्जी तीसरे फ्रंट बनाने के मूड में है, क्या आप लोग उनके साथ रहेंगे?
अब चलिए, ये देखिए, ये पूरे देश का सवाल है, पूरे देश में चल रहा है।
जी।
और मुझे लगता है कि हमेशा राजनीति का मिजाज है। अब कहीं देवेगौड़ा मायावती जी हैं, यहाँ अखिलेश मायावती जी हैं, बीच कांग्रेस अलग था, शरद पवार और कांग्रेस अलग था, वहाँ ओबीसी और तेलंगाना में टीआरएस एक हो गए, तेलंगाना और ओबीसी अलग हो गया, कांग्रेस की सरकार अलग है, यहाँ अरविंद केजरीवाल। तो बिहार का मिजाज लंबे समय से एनडीए यूपीए के बीच फंसा रहा। एक बड़ी विकल्प की और सबको आज सत्तर सालों से लगातार बिहार का जो मिजाज रहा है वो गलत लोगों के हाथ में रहा है। और निश्चित रूप से बिहार का जो यूथ है, छात्र है, बिहार का जो गरीब है, वो रोजगार चाहता है, वो पढ़ना चाहता है, वो धंधा चाहता है, वो जीना चाहता है, वो मुस्कुराना चाहता है, वो किसी नफरत के शिकार नहीं होना चाहता, वो किसी पॉलिटिशियन का शिकार नहीं होना चाहता। उसको अमन चाहिए, उसके उसकी वो अपनी बहन की शादी अच्छे घर में कराना चाहता है, अपने बच्चों का को तालीम दिलाना चाहता है। तो वो नहीं चाहता है कि इन दोनों के मुफाज में हम लोग पढ़ें और यूथ बदलना चाहता है। तो निश्चित रूप से संकल्प और विकल्प के साथ बहुत सारी चीजें बढ़ेगी और नई आयाम बनेंगे।
आपके भतीजे तेज प्रताप की शादी की चर्चा जोरों से है।
देखिए, शादी ब्याह चलता रहता है, शादी ब्याह में राजनीति नहीं होनी चाहिए, बहुत बहुत बधाई। लेकिन आज बिहार में और देश में बहुत ऐसी अब चीजें हैं। अब देखिएगा, लगातार आरक्षण के सवाल पर देश को जलाने के प्रयास किए जा रहे हैं। आ, आ, क्या कहते हैं, एक राइट की बात उन्होंने की, दलित लोगों ने राइट्स की राइट की बात की, जो उसके अधिकार हैं, जैसे पद्मावती पिक्चर से हम आहत हो रहे थे तो हमने अपनी राइट की बात की। तो हर आदमी को अपने राइट की बात करने का अधिकार है, दलितों को भी है, सभी लोगों को है। लेकिन पूरा लगता है कि देश का टुकड़ा टुकड़ा हम लोग कर देंगे, किसी को इन्वॉल्व होने की जरूरत नहीं है। दलितों के सवाल पर आप आ, उसके भी साथ खड़े नहीं हो पाते हैं। पद्मावती का सवाल आता है तब किसी जात का बना देते हैं। आरक्षण के सवाल पर आप गेम खेलने लगते हैं। हिंदू जब रामनवमी आता है तो हिंदू मुसलमान के मुफाज को खड़ा कर देते हैं, जबकि कोई हिंदू मुसलमान गरीब आदमी नहीं चाहता है। तो आज सवाल सबसे अहम यह है, सवाल सलमान खान और शादी नहीं।
क्या माना जाए कि आने वाले चुनाव में, चाहे लोकसभा का चुनाव हो या फिर विधानसभा का चुनाव है, पप्पू यादव, नीतीश कुमार और लालू यादव का पुरजोर विरोध करेंगे?
देखिए, अभी एक साल का वक्त है, आप चिंता मत करिए। और निश्चित रूप से जो बिहार के जो युवाओं के मिजाज हैं और जिन लोगों ने इस्तेमाल किया है, जिनके वालिद को इस्तेमाल किया, जिनके धर्म मजहब के नाम पर इस्तेमाल किया, आज हर युवा अमन चाहता है और काम चाहता है, रोजगार चाहता है। मैं उम्मीद करता हूँ एक नया कोई विकल्प युवाओं और छात्रों को लेकर के बनेगा। और मैं उम्मीद करता हूँ जो इस्तेमाल होते रहे हैं और जिसका इस्तेमाल करके लंबे समय तक सियासत के कुर्सी पर बैठा रहा है, सिवान ने उसको समझा है और आने दीजिए, वक्त देर नहीं है।
मोसुल मोसुल में जो मारे गए थे, जो सिवान के कुछ लोग हैं, उसमें आप उन लोगों के परिवार वालों से जाकर मिलेंगे, कुछ सहयोग भी करेंगे?
ये मैंने कहा कि अभी मैं अभी जा रहा हूँ, बिल्कुल रूप से हम जहाँ जाते हैं निश्चित रूप से सहयोग करते हैं। आरटीआई को अभी एक लड़के को गोली मार दिया और राजद के एक एमएलसी और दरोगा के ने मरवाने की कोशिश की, हम वहाँ भी जा रहे हैं, गरोल जाएँगे, अभी इराक में जो मारे गए वहाँ भी हम जाएँगे, लेकिन इराक से बदतर स्थिति हमारे बिहार की है।
जी जी।
हमारे कमजोरों को आप डराना चाहते हैं, जलाना चाहते हैं, हमें नफरत पैदा करके हमें बांटना चाहते हैं। वो तो मैं दलितों को बधाई देता हूं कि इनकी जो आग लगाने के प्रयास थी वो रुके। इसलिए मैं तो चाहूंगा कि किसी भी कीमत पर हिंदुस्तान में ये जो दलित हैं सत्ताईस अट्ठाईस प्रतिशत, ये जो माइनॉरिटीज़ के लोग हैं चौदह परसेंट, ये जो बीस इक्कीस परसेंट अति अत्यंत पिछड़े के जो वर्ग हैं, निषाद हैं, मंडल हैं, केरवार है, खरवार है, गोरी है, कोई क्या कहते हैं केवरत है, इन लोगों को एक होकर के हिंदुस्तान की सियासत पर दलितों को बैठाने की आवश्यकता है। तब बाबा साहब अंबेडकर और पेरियार और तब कमजोरों की इतिहास बदलेगी, अन्यथा जब तक हमारे जैसे लोग बैठते रहेंगे और इस्तेमाल होते रहेंगे ये मुसलमान भाई, दलित भाई, तब तक इनके मिजाज को डरा करके हम राजनीति करेंगे, अन्यथा आगे नहीं चलेगी। इन्हें सियासत के लिए हिंदुस्तान के इन बड़े गरीब और बड़ा जो मजबूत ये लोग संख्या है उसको एक होने की आवश्यकता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे पप्पू यादव, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय संरक्षक। अब देखना होगा कि आने वाले राजनीति में क्या कुछ पप्पू यादव के द्वारा किया जाता है। कैमरा पर्सन आशीष के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, सीवान।